यदि आप विश्वास में आगे बढ़ना चाहते हैं तो हमारे channel Hindi Bible message and prayer center को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर हम आपको सुबह शाम वचन, प्रार्थना और गवाहियों के द्वारा उत्साहित करते हैं। यदि आप प्रार्थना नहीं कर पाते और मन में बहुत से सवाल हैं तो आप हमारे प्रेयर सेंटर में कॉल करके भी प्रार्थना करवा सकते हैं। धन्यवाद।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज रात की प्रार्थना में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि वो सोचें जो प्रभु सोचते हैं, अपने लिए वो सोचें, वो विचार करें जो प्रभु आपके लिए विचार करते हैं या फिर जो प्रभु आपके लिए सोचते हैं। हम ऐसे बहुत से भाई बहन हैं जो केवल और केवल अपनी परिस्थितियों के बारे में सोचते रहते हैं कि हमारे जीवन में ये समस्या है, हमारे जीवन में ये प्रॉब्लम है, इससे कैसे बाहर निकला जाए, हमारे पास्ट में ये हुआ, हम फ्यूचर में क्या करेंगे, इन्हीं बातों पर सोचते रहते हैं। प्रभु हमारे लिए कुछ नहीं कर रहा, प्रभु हमारी प्रार्थनाओं को नहीं सुन रहा, इन बातों के विषय में विचार करते रहते हैं, इन पर ध्यान लगाए रहते हैं। और जिस कारण से वे और इन बातों में डूबते चले जाते हैं, जिस कारण से उनके जीवन में और समस्याएं और परेशानियां आने लगती हैं, क्योंकि उनका जो विचार है, उनकी जो सोच है, वो 24 घंटे अपनी परिस्थितियों पर ही लगी रहती है। लेकिन आज शाम में मैं आपको उत्साहित कर रहा हूं कि आपको वो नहीं सोचना जिससे आप होकर गुजर रहे हैं, बल्कि आपको वो सोचना है जो प्रभु आपके लिए सोचता है। उन बातों पर आपको ध्यान लगाना है जो प्रभु आपके लिए सोचते हैं, जो प्रभु की योजना आपके लिए है, उन पर आपको अपने ध्यान को लगाना है, न कि अपनी परिस्थिति पर। क्योंकि परिस्थितियां तो हो सकता है आपकी विपरीत हों, लेकिन आपको इन परिस्थितियों पर अपने ध्यान को न लगाकर आपको परमेश्वर के उस विचार पर, उस, उस प्लान पर अपने थॉट्स को, अपने विचारों को आपको लगाना है। कैसे आप ये करेंगे, कैसे आप करेंगे ये, और इसका क्या फायदा होगा? इसका ये फायदा होगा कि आप इस समस्या से, इस परिस्थिति से बाहर निकल आएंगे, उस चिंता से, उस परेशानी से आप बाहर निकल आएंगे। क्योंकि बाइबल कहती है जैसा तेरा विश्वास वैसे तेरे लिए होगा। और इस विपरीत समय में आपका विश्वास बहुत मायने रखता है कि आप क्या विश्वास कर रहे हैं। इसलिए आज शाम में मैं आपको उत्साहित कर रहा हूं कि परमेश्वर की बातों को सोचना शुरू करें, परमेश्वर की बातों के अनुसार सोचना शुरू करें, उन पर ध्यान लगाना शुरू करें। पहला कुरिन्थियों किताब उसका 2 अध्याय और 9 पद यदि आप पढ़ेंगे तो वहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
परंतु जैसा लिखा है, जो बात आंख ने नहीं देखी और कान ने नहीं सुनी और जो बातें मनुष्य के चित्त में नहीं चढ़ी, वही है जो परमेश्वर ने अपने प्रेम रखने वालों के लिए तैयार की है। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है कि जो बातें तुम्हारी आंखों ने नहीं देखी हैं, जो बातें तुम्हारे कानों ने नहीं सुनी हैं, जो बातें तुम्हारे चित्त में भी नहीं आई हैं, ऐसी बातें परमेश्वर ने तुम्हारे लिए तैयार करके रखी हुई है।
परमेश्वर ने ऑलरेडी तुम्हारे लिए तैयार करके रखा हुआ है। आप ध्यान कर रहे हैं देखी हुई बातों पर, सुनी हुई बातों पर, अपने विचारों पर, अपने जीवन की बातों पर, इन पर आप ध्यान कर रहे हैं, लेकिन आप उस पर ध्यान नहीं कर रहे जो परमेश्वर ने स्टोर करके आपके लिए रखा हुआ है, जो परमेश्वर ने संजो कर आपके लिए रखा हुआ है, उस पर ध्यान नहीं कर रहे। आपको उस पर ध्यान करना, आपको उस पर ध्यान करना है। यदि आप आज घटी कमी में हैं तो उस घटी कमी पर अपने ध्यान को न लगाएं। ये न लगाएं कि मैं कर्ज से कैसे बाहर निकलूंगा, ये न लगाएं, बल्कि आपको लगाना है इस बात पर कि परमेश्वर अपने महिमामय धन से मेरी घटी कमी को पूरा करेगा, इसलिए मैं चिंतित नहीं रहूंगा। परमेश्वर मेरा उपाय करने वाला परमेश्वर है, इसलिए मैं चिंतित नहीं रहूंगा। आपको उसके वचन पर अपने ध्यान को लगाना है। यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे कोई घटी कमी नहीं होगी, इसलिए मैं परेशान नहीं रहूंगा। मेरे भविष्य में आगे क्या होगा इस बात को सोचकर आप चिंतित हैं, लेकिन आपको परमेश्वर का वचन पर अपने ध्यान को लगाना है कि परमेश्वर ने कहा मैं तुझे आशीष दूंगा, मैं तुझे बढ़ाऊंगा, तो आशीष का मूल होगा, मैं तेरे कामों को सफल करूंगा। इन बातों पर आपको ध्यान लगाना। आपको लग रहा है कि मैं अकेला हूं, प्रभु का वचन कहता है कि मैं तेरे साथ में हूं। आप क्या सोच रहे हैं? कहीं विपरीत तो नहीं सोच रहे हैं आप? आप परमेश्वर के वचन के विपरीत तो नहीं सोच रहे अपने लिए? और यदि आप विपरीत सोच रहे हैं तो बहुत मुश्किल है आगे बढ़ना। आपको परमेश्वर के वचन से सहमत होना होगा, परमेश्वर के वचन से आपको सहमत होना होगा। और जिस घड़ी आप परमेश्वर के वचन से सहमत होते हैं, वो वचन आपके हृदय में फलवंत होने लगता है। तो इसलिए वो सोचे जो परमेश्वर का वचन कहता है, वो न सोचे जो आपकी परिस्थिति में चल रहा है, उसे न सोचे, उसे सोचे जो परमेश्वर का वचन आपके लिए कहता है। आज घर में विरोध है, आज घर में बहुत सारा विरोध है, आपके लिए सब दरवाजे बंद कर दिए गए हैं, लेकिन परमेश्वर का वचन क्या कहता है कि परमेश्वर हर प्रकार के दरवाजों को खोल देगा, परमेश्वर तेरे आंसुओं को पोंछ डालेगा, परमेश्वर तेरे लिए मार्ग को बनाएगा, परमेश्वर तेरे द्वारा तेरे परिवार के जीवन को बदल देगा, तेरे द्वारा तेरा परिवार उद्धार को पाएगा, तेरा घराना उद्धार को पाएगा। आपका विश्वास किस पर है? अपनी परिस्थितियों पर या फिर परमेश्वर के वचन पर? जिस पर आपका भरोसा है उस पर आपको सोचते रहना है, उस पर आपको ध्यान लगाना है। और यदि आप परमेश्वर की रिपोर्ट पर, परमेश्वर के वचन पर अपने ध्यान को लगाएंगे तो मेरा विश्वास है वो वचन आपके जीवन में फलवंत होगा। और जब तक आप परमेश्वर के अनुसार नहीं सोचेंगे, जब तक आप परमेश्वर के वचन के अनुसार नहीं सोचेंगे, जब तक आप उस पर ध्यान नहीं लगाएंगे, तब तक आपको इस परिस्थिति से निकलना मुश्किल है। आपको परमेश्वर के वचन को पकड़ना होगा, आपको परमेश्वर के वचन के अनुसार सोचना होगा, आपको परमेश्वर के वचन पर ध्यान लगाना होगा, तब प्रभु आपके जीवन में काम करेगा, क्योंकि उसका वचन फलवंत होता है।
उसका वचन कार्य करता है। इसलिए आज शाम में मैं आपको उत्साहित करूँगा, वो सोचें जो परमेश्वर का वचन कहता है, वहाँ अपने ध्यान को लगाएँ जो परमेश्वर का वचन कहता है। अपनी परिस्थिति के अनुसार न चलें, बल्कि परमेश्वर के वचन के अनुसार अपने जीवन में आगे बढ़े। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुत आयत से आशीष दे, आमीन। दोस्तों, यदि आप बाइबल पढ़ना सीखना चाहते हैं तो आप हमारा इस वीडियो को देखें, जरूर से देखें, क्योंकि इस वीडियो में हमने सिखाया है कि आप कैसे बाइबल पढ़ सकते हैं। बहुत सारे भाई बहनों के, अ, फोन आते हैं, कमेंट्स आते हैं, व्हाट्सएप मैसेज आते हैं कि उन्हें बाइबल पढ़ना नहीं आता, वो समझ नहीं आ रहा है। तो इस वीडियो को आप जाकर जरूर से देखें। यहाँ हमने सिखाया है कि कैसे आपको बाइबल अध्ययन करना है और आप उसे बहुत अच्छे से समझ पाएँगे। सो प्रभु आपको आशीष।
और मैं बरेली से बोल रही हूँ और मैंने अपनी बेटी के लिए प्रेयर भेजी थी और मैंने प्रेयर भेजी थी, उसके बड़े बड़े फोड़े निकल गए थे दो। हमने कोई दवा नहीं दिलवाई, प्रेयर करवाई थी सिस्टर से और उसके फोड़े वो सही हो गए। इसलिए मैं प्रभु यीशु को कोटि कोटि धन्यवाद देती हूँ और नम्रता सिस्टर को धन्यवाद। जय हिंद।
आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का बहुत धन्यवाद करते हैं सुंदर से पल के लिए। और मैं आशा करती हूँ कि आप वचन सुनकर एक्साइटेड हुए होंगे, उत्साहित हुए होंगे। परमेश्वर ने आपसे वचन के द्वारा बात की है, मैं आशा करती हूँ। आइए मिलकर मेरे साथ आप प्रार्थना करें। जो भी आपका विषय है, जो जिस बात के लिए आप परेशान हैं, उसे प्रभु के आगे रखें। प्रभु आपको आज की शाम में छुटकारा देंगे। आइए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान अति पवित्र महान सामर्थ्य पिता, आपका आदर और सम्मान करते हैं प्रभु जी। धन्यवाद करते हैं प्रभु कि ये सुंदर से पल और ये सुंदर शाम प्रभु तूने हम सबको दिखाई प्रभु। दिन भर के एक एक पल और एक एक क्षण में मेरे प्रभु जी तूने हम सबको संभाला, सुरक्षित रखा। और आज की शाम में प्रभु हर एक के मन को तैयार किया प्रभु जी कि वो आपकी उपस्थिति में आकर प्रभु आपके समीप बैठकर आपसे प्रार्थना कर सके। परमेश्वर जो भी हालात इस समय प्रभु आपके लोगों के हैं, जब वो दुख में, निराशा में है, परेशानियों में है, तो प्रभु आपसे प्रार्थना है कि दुख के कारण को प्रभु जी आप आनंद में बदल दे। और जो खुशी से प्रभु आपके सम्मुख धन्यवाद देने आए हैं, उन धन्यवादित भेंटों को लेकर प्रभु तेरे पास लोग आए हैं, परमेश्वर आप उन्हें ब्लेस करें। प्रभु आज के सुंदर वचन के लिए प्रभु तेरा धन्यवाद करते हैं। प्रभु तेरा वचन हमें उत्साहित करता है, तेरा वचन प्रभु हमें प्रभु अंदर ही अंदर प्रभु जीवन देता है। परमेश्वर पिता सच में प्रभु आज प्रभु जिस प्रकार हमने वचन सुना कि प्रभु तूने अपने लोगों के लिए वचन में कहा है कि मैं तुम्हारे जीवन में इस प्रकार की बातें करूँगा जो तुमने नहीं देखी, नहीं सुनी और तुम्हारे मन में भी कभी वो बात नहीं आई है, वही मैंने अपने प्रेम करने वालों के लिए तैयार किया है। हाँ परमेश्वर पिता, सच में हम भी वही सोचने पाए, उस बात को सोच और विचार करने पाए जो विचार आपका हम सबके लिए परमेश्वर। यदि आज परिस्थितियाँ विपरीत हैं, हालात मुश्किल हैं, बहुत ज्यादा कठिनाई और बहुत ज्यादा स्ट्रगल, डिसअपॉइंटमेंट प्रभु, बहुत ज्यादा निराशा और उतावली जीवन में प्रभु आपके लोगों के हैं, परंतु पिता आपका वचन उत्साहित करता है पिता। होने दीजिए आपके लोग भी प्रभु जी अपनी विपरीत परिस्थितियों में भी, अपनी मुश्किल दौर में भी परमेश्वर पिता वो सोचने पाए, उस पर विचार करने पाए जो कि तेरा विचार और तेरी सोच हम सबके लिए परमेश्वर पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता, यदि आज प्रभु इनके परिवारों में कलेश, लड़ाई, झगड़े और बहुत ज्यादा कम्युनिकेशन गैप है, मिसअंडरस्टैंडिंग है प्रभु, एक दूसरे को देखना पसंद नहीं कर रहे हैं प्रभु जी, बहुत ज्यादा दूरियां बढ़ चुकी हैं पिता परिवारों में प्रभु जी, आज मेल मिलाप की कमी है, एकता की कमी है परमेश्वर। तेरा वचन कहता है परमेश्वर पिता कि प्रभु तूने प्रभु जब देह को बनाया तो देह में प्रभु तूने नाना प्रकार के अंगों को पिता परमेश्वर उसमें नियुक्त किया परमेश्वर, ताकि उन सारे अंगों को मिलकर प्रभु वो देह बन सके परमेश्वर पिता। सच में मेरे प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ आज परिवारों की स्थिति प्रभु मानो कि इस प्रकार की है पिता कि प्रभु देह के वो अंग तो हैं परंतु अलग अलग पिता परमेश्वर उनकी सोच है। मेरे खुदावंद ये इस बात को सोचने पाए कि वो एक ही देह के अंग हैं और मेल मिलाप और यूनिटी के साथ में परमेश्वर इनका घराना, इनके परिवार के लोग रहने पाए, बच्चे माता पिता के साथ मिलकर रहने पाए परमेश्वर पिता, हस्बैंड वाइफ मिलकर रहने पाए, भाई बहन मिलकर रहने पाए पिता, सास बहू मिलकर रहने पाए पिता प्रभु जी, परिवार का एक एक सदस्य प्रभु जी, प्रभु जो परिवार में जोड़ा गया है खुदावंद वो एक साथ रहने पाए प्यारे परमेश्वर पिता। क्योंकि परमेश्वर प्रभु तेरा वचन कहता है कि देह में जो अंग निर्बल जाने जाते हैं वो उतने ही आवश्यक हैं जितने की और अंग जो कार्य कर रहे हैं। हाँ परमेश्वर पिता, हम ब्लेस करते हैं परिवार के एक एक सदस्य को। इस समय बहुत से लोग प्रभु जी जॉब के लिए परेशान हैं, उनके पास कोई भी रोजगार का साधन नहीं, कोई भी पिता काम नहीं पिता, और प्रभु बहुत ज्यादा फाइनेंशियल प्रॉब्लम से, आर्थिक तंगियों से होकर गुजर रहे हैं प्रभु, अपनी जरूरतों को पूरा नहीं कर पा रहे हैं। खुदावंद मैं प्रार्थना करती हूँ, तेरा वचन कहता है जो बात आंखों ने नहीं देखी, कानों ने नहीं सुनी, जो मनुष्य के चित्त में भी नहीं चढ़ी, मेरे प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ यीशु नासरी के नाम से एक अच्छा जॉब देकर इन भाई बहनों को प्रभु ब्लेस करें प्रभु, एक अच्छा रोजगार आप दे, एक अच्छा बिजनेस आप दे प्रभु, जिसपे प्रभु कार्य करके ये जीवन के हर एक क्षेत्र में प्रभु सफल हो सके, अपनी जरूरतों को, अपने परिवार की, अपने बच्चों की जरूरतों को पूरा कर सके पिता। विशेषकर प्रभु जितने भी भाई बहन प्रभु गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, जिन्होंने आने वाले समय में आज या फिर बीते समय में प्रभु एग्जाम्स दिए हैं या फिर आने वाले समय में देने जा रहे हैं, प्रभु हर एक भाई बहन को पिता ज्ञान बुद्धि समझ दे, जो भी प्रिपेयर कर रहे हैं, जो भी तैयारी कर रहे हैं प्रभु, उसमें प्रभु यीशु मसीह आप उन्हें और बुद्धि दे परमेश्वर, ताकि वो अपना बेस्ट दे सके और क्वालिफाइड हो सके परमेश्वर, और ऊंचे ऊंचे पदों पर, हायर एंड हायर पोस्ट पर प्रभु तेरे ये बेटे और बेटियां नियुक्त होने पाए और इनके जीवनों से गवाही उठ खड़ी हो कि परमेश्वर ने हमें धूली में से उठाकर ऊंचे स्थानों पर अधिकारियों के साथ में बैठाने का सौभाग्य दिया। परमेश्वर मैं धन्यवाद करती हूँ, मैं प्रार्थना करती हूँ जितने भी परिवारों में, जितने भी घरों में पिता परमेश्वर लोग प्रभु एडिक्शन में और पिता परमेश्वर बुरी बुरी लतों में है पिता, जिसके कारण प्रभु उनका जीवन और परिवार का माहौल खराब हो रहा है पिता यीशु नासरी, आज उन परिवारों में तेरा बदलाव आए पिता। तेरा वचन उनके परिवार के लिए कहता है परमेश्वर पिता, मैं तुम्हारे दुखों को आनंद में बदल दूंगा, मैं तुम्हें बढ़ाऊंगा, आशीष दूंगा। सच में मेरे पिता तेरा विचार प्रभु इनके परिवार और उन सदस्यों के लिए जो एडिक्शन में है, बुरी बुरी लतों में है, तेरा विचार उनके लिए है कि वो बहुमूल्य है, वो कीमती है और आप उन्हें उपयोगी बनाना चाहते हैं प्रभु। ऐसा आज ये विचार कर सके, ऐसा ये सोच सके पिता। प्यारे प्रभु आज जितने भी लोग कर्जे में हैं, परंतु तेरा वचन कहता है मैं तुझे लेने वाला नहीं परंतु देने वाला बनाऊंगा। आज इस वचन पर प्रभु तेरे लोग ध्यान कर सके खुदा। आज जितने भी लोग कर्जे में हैं प्रभु, इस वचन को अपने लिए थाम लेने में प्रभु इनकी आप सहायता करें और प्रभु ये मांगने वाले नहीं परंतु देने वाले बने, ऐसे इनके इनकम के सोर्सेस को खोले खुदावंद। मैं प्रार्थना करती हूँ आज जितने भी लोग शारीरिक दुर्बलताओं में है पिता, प्यारे प्रभु यीशु नासरी के नाम से शुगर, बीपी और प्रभु जी कॉन्स्टिपेशन, प्रभु heart problem, kidney, liver problem पिता प्रभु जी जिन्हें बार बार चक्कर आते हैं, माइग्रेन की प्रॉब्लम है, हर एक बीमारी प्रभु जो इनके शरीरों में है इसी वक्त इनके शरीरों को छोड़कर चली जाए प्रभु यीशु के नाम से। हर एक बीमारी के ऊपर जो इन भाई बहनों के शरीर में, बच्चों के, नौजवानों के शरीर में है, हम आज्ञा देते हैं इनके शरीरों को छोड़कर जाओ यीशु के नाम से। बीमारी हम तुम्हें कंप्लीटली नष्ट होने की आज्ञा देते हैं। छोटे बच्चे जो इस समय पिता बुखार में है, सर्दी जुकाम में, जितने भी भाई बहन प्रभु आज वायरल फीवर से प्रभु जी पीड़ित हैं, यीशु के नाम से प्रभु उनके बुखार को, उस खांसी जुकाम को इसी वक्त हम कंप्लीटली नष्ट होने की आज्ञा देते हैं प्रभु। कई लोगों के प्रभु जी प्लेटलेट्स डाउन हो गई है पिता, मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु उनकी प्लेट्स इंक्रीज होने में आप मदद सहायता करें। चंगाई का सामर्थ्य प्रभु इनकी बॉडी में बहने लगे और इनका शरीर हष्ट पुष्ट और भला चंगा हो और उस शरीर के द्वारा तेरा राज्य बढ़े पिता। Thank you father Lord. आज रात में अच्छी नींद से सुलाए, जो बुरे सपने देखते हैं, जिन्हें डरावने विचार, एंजाइटी, डिप्रेशन और निराशा है, प्रभु यीशु के नाम से कैंसिल करते हैं और कहते हैं प्रभु अच्छी नींद से सुलाएं, प्रभु दर्शनों के द्वारा बातचीत करें और जितनी प्रार्थना विनतियां प्रभु हमारे साथ मिलकर आपके बेटे बेटियों ने की है, मैं धन्यवाद करती हूँ कि आपने सुना, उत्तर हाँ आमीन में दिया। Thank you Jesus, आपने हमारी विनती को सुना, उत्तर हाँ आमीन में दिया। यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।